इंडिया और सिर्लंका के बीच वंडर सिरीज के बाद में अब ICC ने वंडर रैंकिंग कोशिद कर दी है और आपको वीडियो में बता दूँ कि इस बार की वंडर रैंकिंग में विराट कोली को नुक्सान हुआ है इस वीडियो में हम विराट कोली और साथी वंडर पर नमबर एक बने वे हैं साथ ही आपको अगर पाकिस्तान की बाबर आजम की रेटिंग पॉइंट के बढ़ें बताऊं तो इस समय उनका रेटिंग पॉइंट 824 चल रहा हैं आगे इस लिस्ट में नमबर दो पर आते हैं टीम इंडे के प्रिंच यानि की सुबंगिल सुबं और इंप राते हैं टीम इंडा के वंडे 4 मिडे कप्तान रोइस सरम मा को टीम इनडा के सिरलंका और वंडे मैच के दोरान खेल गी फास्टेज पारियों का बहुती ही फाय्दा हुआ है इन पारिओ को चलते रोई श्यामा को अब एक हेसान का फायदा हुआ है और उनकी रे GCC के Wonder Ranky के अनुशार नंबर चार के पोजिशन पर आते हैं विरात कोली विरात कोली को पिछले कुछ मैतों के विज़सें एक स्थान का नुकसान हो आ याईनि के विरात कोली पहले जहां वेंडर रेंकिंग में नंबर 3 पर आते थे तो उसी के साथ अब विराट कॉली नंबर 4 की पूचन पर आते हैं साथ ही अगर उनकी रेटिंग के बात करें तो उनकी रेटिंग गटकर अभी 752 हो गई है विराट कोली पिछले कुछ मैचों से फोरम से बाहर चल रहे हैं जिनका विराट कोली वो खामयचा बगुतना पड़ रहा है और साथ ही इंडिया और सिलिंगा एक स्रीज में भी विराट कोली कुछ भी अच्छा पड़सन नहीं कर पाए आगे ICC के वेंडर रेंकिंग में नमबर पांस पर आते हैं आईलेंड के बलेबाद हैरी टेकर ICC के वेंडर रेंकिंग में इनका नाम एक चुकाने वाला नाम है तोकि आईलेंड के बलेबाद ICC रेंकिंग में नमबर पांस पर आते हैं और यह दिखाता है कि यह खिलाडी साउस अफरिका, इंगलेंड और ओस्टले की टीमों से भी बहुती बैदरी खिलाडी है यानि कि जहां पर टोफ फाइप में औस्टलिया, इंगलेंड और साउस अफरिका जिसे खिलाडी के नाम नहीं आते तो उनकी रेटिंग आते है 728 की आगे ICC की वंडे रेंकिंग में नमर 7 की पोजिशन पर चोकाने वाल नाम आता है डेविड वोर्नर का डेविड वोर्नर, ICC की वंडे रेंकिंग में नमर 7 पर आते हैं शिरलेंका की निसंग का जिनकी रेटिंग के बारें बात करें तो उनकी रेटिंग वंडे में 705 की हैं आगे इस लिस्ट में नम्मर दस पर बात करें तो नम्मर दस पर आते हैं साओ तफिका के रासी वर्डे दूसे जो की 701 रेटिंग पॉइंट के साफ में 10 वे नमर पर आत इस एनकरी स्रीज टीम इंड़य के लिए ऑक्री वेंडे सीरीज थी इसके बाद टीमइडय को दो ज़ार परच्यष में ही इंग्ले सिलाफ तीरी मैच्चों कि वेंडे स tree खेहल लिए और उसके साथ साथ कि cricket प्रियों में के लिए एक बहुती बुरी खबर है कि उन्हें अगले कुछ मेनों तेक मैश देखने को नहीं मिलेंगे टेम इंडिया का अब अगस में कोई भी अंतराइश्टी मुकाबला नहीं होने वाला है साथ ही आगे आने वाले मैश के बारें बात करें तो टेम इंडिया सितंबर में बांगलदे से खिलाफ वंडे और साथ ही अटुम्बर में बांगलदे से खिलाफ टीर टुमडे स्रीज खेलने वाली है और जैसा कि सभी को पता है कि बांगल्दिस में इस समय पर बहुती हिस्सा का दोट चल रहा है जिसका वीडियो मैंने बनाया है तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्रिप्सिन बोक्स में मिल जाएगा जरूर करें और साथी चैनले को सब्सक्राइब भी कर लें